हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से KAMAL ACADEMIC COACH में। आइए आज फिर से कुछ नया सीखते हैं।
Good morning students. Now we are going to start Hindi literature lesson 13. आवश्यकता वर्षा जल संचयन की। आपको पता है कि पानी की हमारे जीवन में कितनी आवश्यकता है, तो उसके बारे में इस चैप्टर के को इस चैप्टर को लिखा गया है और उसके बारे में बताया गया है। आप जानते हैं कि जल हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण है। कुछ समय से जल की धीरे धीरे समाप्त होता जा रहा है। यदि इसका प्रबंधन नहीं किया तो प्यास बुझाने के लिए भी पानी नहीं मिलेगा। इस जल संकट से बचने के लिए वर्षा जल का संचयन एक ऐसा तरीका है जो जल संकट को दूर कर सकता है। इस पाठ में जल संकट से बचने के लिए जल संचयन पर जोर दिया गया है। भविष्य में पानी की कमी के कारण क्या हो सकता है उसको भी पूरा करने और जल को बहने से बचने के लिए प्राकृतिक संसाधनों और कृत्रिम संसाधनों माध्यम से बारिश के पानी को इकट्ठा करना वर्षा जल संचयन है। हम जानते हैं कि जल का चक्र है, वर्षा के रूप में बरसना, भाप बनकर उड़ना, बादल बनना, फिर बरसना। जल संचय की परंपरा शुरू से चली आ रही है। कुएँ, बावड़ी, तालाब, नदियाँ पानी से भरे रहते थे। भूजल स्तर भी ऊपर बना रहता था, परंतु मानवीय उपेक्षा के, लापरवाही के, औद्योगिक तथा नागरिक के कारण जल स्रोत कचरे में गड्ढे में बदल गए। वनों की कटाई से जल आपूर्ति की मांग बदली जा रही है। बारिश का पानी का संचालन क्या आवश्यक है? बारिश का पानी सभी क्षेत्रों के लिए ज़रूरी है। वनों की कटाई तेज़ी से बढ़ना, शहरीकृत नीचे की मिट्टी से बारिश का पानी रिसना, इस कारण जल स्तर घटता जा रहा है। वर्षा अनियमित है तो इसका प्रभाव कृषि पर ही नहीं, हम ऊर्जा संसाधनों और पेयजल योजना पर पड़ सकता है। हमारे देश में पर्याप्त वर्षा नहीं होती। वर्षा का पानी नदी नालों में बह जाता है। जल संकट को देखकर विशेषज्ञों ने वर्षा जल संचयन प्रारंभ कर दिया, जिसे रेन वाटर हार्वेस्टिंग के नाम से योजना बनाई गई। जल संचय से भूजल स्तर भी ऊपर आया है। कुओं का जल स्तर भी बढ़ा है। वर्षा जल संग्रहण वाला जल शुरू होता है, शुद्ध होता है, जो सभी कार्यों के लिए किया जा सकता है। इस विधि का फ़ायदा यह है कि जो पानी ज़मीन के अंदर जाएगा उसका इस्तेमाल हमारा परिवार व समाज ही करेगा। वर्षा जल संरक्षण के कई उपाय हैं। पहला, वर्षा जल में गड्ढे के माध्यम से। दूसरा, संस्थान परिसरों में बाउंड्री वॉल के के साथ बड़ी नालियाँ बनाकर। तीसरा, वर्षा जल को मकानों के ऊपर छतों से पाइप के द्वारा कुएँ में उतारना। चौथा, घरेलू भवनों की छत पर बरसात के पानी को से संचित करके पाइप के द्वारा ट्यूबवेल में उतारना। पांचवा और अंतिम भूजल भंडार को रिचार्ज करने के अलावा बरसाती पानी को टैंक में जमा किया जा सकता है। विशेषज्ञों का मानना है कि वर्षा जल वर्षा जल प्रबंधन द्वारा भूजल, पेयजल उपलब्ध कराया जा सकता है। इस चैप्टर को आप अच्छे से रीड करिएगा, पढ़िएगा और उसके शब्दार्थ और कठिन शब्द आपको अपनी कॉपी में स्वयं करने होंगे। Okay students.